Hello and welcome back everyone, मैं हूं अनिल यादव और आप देख रहे हैं cyber guard powered by NeatRoots। और आज के इस वीडियो के अंदर हम OSI model के बारे में जानने वाले हैं। और मैं आपको बता दूं कि अगर आप इस वीडियो को एंडिंग तक देख लेते हैं तो आपका जो कंसेप्ट है OSI model का वो पूरी तरह से क्लियर हो जाएगा। So without making any delay let's continue. तो गाइस यहाँ पर देख सकते हैं आप OSI model, जिसका फुल फॉर्म है Open System Interconnection, जो कि 1976 में पब्लिश किया गया था। तो अभी हम इसका Definition देख लेते हैं, उसके बाद इसके अंदर के जो layers हैं उनके बारे में हम जानेंगे, वो भी एक स्टोरी की मदद से, जिससे कि आपका जो कंसेप्ट है वो अच्छे से क्लियर हो जाएगा और आप कभी भी OSI model के 7 layers को नहीं भूल पाएंगे। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं इसका definition. The OSI model is conceptual framework that divides network communications functions into 7 layers. Sending data over a network is complex because various hardware and software technologies must work cohesively across geographical and political boundaries. तो इसका सिंपल सा मतलब है ये एक तरह का फ्रेमवर्क है, जैसे कि आपका जो बॉडी है उसके अंदर भी एक तरह का फ्रेमवर्क है, पहले ऑर्गन्स है, उसके ऊपर बोन्स है और फिर उसके ऊपर मसल है। तो ये सब मिला करके आपका जो बॉडी क्रिएट हुआ है, उसी तरह से डेटा कम्युनिकेशन और network कम्युनिकेशन के अंदर भी यहाँ पर एक मॉडल है जिसका नाम है OSI model और इसके अंदर 7 layers हैं और ये हेल्प करता है डेटा को एक जगह से दूसरी जगह पर शेयर करना। और इसके अंदर हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर दोनों ही यूज होती हैं एक दूसरे को कंबाइन करके, जिससे कि हमारा जो इन्फॉर्मेशन और डेटा होता है वो सेंडर सेंड कर सकता है और रिसीवर रिसीव कर सकता है। तो ये सबसे पहले जैसे कि मैंने आपको बताया कि 1976 में इसको बनाया गया था, लेकिन ये जो पब्लिश्ड हुआ था वो था फरवरी 1978 में, वो भी वाशिंगटन डीसी के अंदर। और उसके बाद इसको रिफाइन करके आईएसओ द्वारा 1980 में पूरी दुनिया में पब्लिश किया गया था। तो अभी हम इसके layers के बारे में जानने वाले हैं। तो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं इसके अंदर 7 layers हैं, physical layer, data link layer, network layer, transport layer, session layer, presentation layer और उसके बाद Application Layer. अभी यहाँ पर मेन चीज जो है वो है आपको ध्यान देने की कि यहाँ पर पहले कौन आता है, Physical layer आता है या फिर Application Layer आता है। तो मैं आपको बता दूं कि अगर आप सेंडर हैं तो आपके लिए पहले Application Layer आएगा और अगर आप रिसीवर हैं तो आपके लिए पहले Physical layer आएगा। तो अभी इस चीज़ को हम एक शॉर्ट स्टोरी से समझने वाले हैं। तो सिंपली इमेजिन करते हैं मेरा एक बुक स्टोर है और यहाँ पर जो डिवाइस भी है उसको हम समझ लेते हैं एक स्कूल, जो कि प्राइमरी लेवल का स्कूल है। तो इसने क्या किया है कि मुझे ऑर्डर दिया है कि इनको कुछ बुक्स चाहिए जो कि इनको नर्सरी लेवल स्टूडेंट को प्रोवाइड करवाना है। तो यहाँ पर सबसे पहले मैं बुक स्टोर के अंदर 7 एम्प्लॉयज़ को रख देता हूँ, जहाँ पर मैं Application Layer को नाम दे देता हूँ अनिल, और Presentation Layer को प्रकाश, Session Layer को शिशिर, और Transport Layer को तमीम, Network Layer को न्यूटन और डेटा लेयर को रोहित और Physical layer को राहुल। तो यहाँ पर क्या होगा कि राहुल के पास स्कूल से जो हमारा डिवाइस बी है वहाँ से कुछ इन्फॉर्मेशन आती है कि हमें कुछ बुक्स चाहिए। तो यहाँ पर अनिल क्या करता है कि प्रकाश को मैसेज सेंड करता है कि डिवाइस बी जो कि स्कूल है वहाँ से कुछ बुक्स के डिमांड्स आए हैं जिसको कि हमें इनको सेंड करना है। तो Application Layer के अंदर हमें सिर्फ पता था कि बुक्स को रेडी करना है और Presentation Layer के अंदर हमें क्या पता चलता है कि, कि आखिर कौन-कौन से बुक हमें सेंड करने हैं या फिर वहां पर डिवाइस बी स्कूल के अंदर सेंड करने हैं। और फिर Session Layer के अंदर जहां पर शिशिर बैठा रहता है वहां पर वो जितने भी बुक्स डिमांड किए गए हैं, जैसे कि मान लो डिवाइस बी ने यहाँ पर पांच बुक्स को भेजने के लिए इन्फॉर्मेशन सेंड किया है, तो यहाँ पर Session Layer के अंदर जो शिशिर बैठा है वो क्या करता है, अपने ही पोस्ट के हिसाब से जो स्कूल के अंदर Session Layer के अंदर जो बैठा होता है बंदा उसको फोन करता है और उससे पूछता है कि स्कूल कब तक खुली रहेगी, कितने बजे तक वहां पर स्टाफ्स रहेंगे, जिससे क्या होगा कि हम उसी टाइम पर उनको बुक्स को सेंड कर सकते हैं। और उसके बाद यहाँ पर जब कंफर्मेशन हो जाता है कि हाँ छः बजे तक स्कूल खुली रहेगी, यहाँ पर स्टाफ छः बजे तक रहेंगे, तो यहाँ पर Session Layer में शिशिर का काम क्या होता है कि इन सबको नोटिफाई करना कि हमें छः बजे से पहले डिवाइस बी तक सारे बुक्स को भेजना है। तो यहाँ पर जो इन्फॉर्मेशन थी वो आ जाती है तमीम के पास। तो तमीम क्या करता है कि जैसे यहाँ पर पांच बुक्स हैं, स्कूल ने हमें इन्फॉर्मेशन दिया था कि उनको पांच बुक्स चाहिए, लेकिन कौन से बुक चाहिए थे वो प्रकाश का काम था डिवाइड करने का। और उसके बाद शिशिर का काम क्या था, कंफर्मेशन करने का कि आखिर कब तक स्कूल ओपन रहेगा, जिससे कि हम उनको टाइम पर बुक को सेंड कर सकें। और उसके बाद Transport Layer में क्या है कि यहाँ पर तमीम क्या करता है कि जो बुक्स हैं कि उनको एक तरह से डिवाइड करके यहाँ पर मैनेज करता है, जिससे कि जो बुक्स हैं वो बहुत ही ईजी वे में अच्छे से यहाँ पर पहुंच जाएं स्कूल के अंदर। तो जैसे फाइव बुक्स है तो यहाँ पर पांच पैकेट्स बना देता है। पहले में होता है इंग्लिश बुक, सेकंड में सोशल बुक, और उसके बाद हिंदी बुक, और उसके बाद साइंस बुक। इन बुक्स को ये क्या करता है, Network Layer में न्यूटन के पास सेंड करता है। तो न्यूटन क्या करता है, न्यूटन उन बुक्स के ऊपर स्कूल का और अपना एड्रेस ऐड कर देता है। टू लगाकर यहाँ पर अपना एड्रेस और इन्फॉर्मेशन ऐड करता है और फ्रॉम लगा करके स्कूल का एड्रेस और इन्फॉर्मेशन ऐड करता है। और उसके बाद Data Link Layer के अंदर रोहित क्या करता है कि यहाँ पर जो बुक्स आती हैं जिनके अंदर एड्रेस और सारे पैकेजेस होने के बाद रोहित के पास आती है, तो वहां पर वो क्या करता है, एक तरह का स्टैंप लगा देता है बुक स्टोर का, जिससे कि इनको पता चल सके कि बीच में Physical Layer के अंदर कोई भी इसके साथ छेड़खानी नहीं हुई है या किसी ने इन बुक्स को ओपन नहीं किया है। तो यहाँ पर रोहित का भी काम हो जाता है, ये यहाँ पर स्टैंप लगा देता है कॉन्फिडेंशियल लिख करके, जिससे कि कोई भी उस बुक को ओपन ना कर सके। उसके बाद आती है Physical Layer, जहां पर काम आता है राहुल का। तो यहाँ पर राहुल क्या करता है, उन बुक्स को कलेक्ट करता है, उसके बाद यहाँ से ट्रांसफर कर देता है डिवाइस भी, या फिर मान लो स्कूल के Physical Layer के अंदर जो स्टाफ बैठे हैं उनके पास। तो यहाँ पर ये क्या करते हैं, उसको रिसीव करते हैं और उसके बाद यहाँ से Data Link Layer में शेयर करते हैं, जहां पर वो चेक करते हैं स्टैम्प्स को कि किसी ने ओपन किया है या नहीं किया है, जिससे कि इनको संतुष्टि मिल जाती है कि हाँ ये सेफ है, इसको किसी ने टच नहीं किया है। उसके बाद ये क्या करते हैं, इसको Network Layer में सेंड करते हैं। तो ये क्या करता है कि यहाँ पर देखता है कि जो बुक्स है वो नर्सरी क्लास के लिए है, तो इसलिए ये क्या करता है कि पांचों बुक्स को निकाल करके इन्वेलप से सिर्फ एक इन्वेलप के अंदर डाल देता है और वहां से ये क्या करता है, Transport Layer के अंदर सेंड कर देता है। तो Transport Layer में क्या होता है कि यहाँ से ये लोकेशन चेक करते हैं कि हाँ जिस स्टोर से हमने मंगाना था वहीं से ये बुक्स आए हैं और ये हमारे पास ही आने वाले हैं। तो उसके बाद ये कंफर्मेशन होने के बाद ये क्या करता है, Session Layer में सेंड करता है। तो Session Layer के जो स्टाफ रहते हैं वो क्या करते हैं, यहाँ पर शिशिर को कॉल करते हैं और उनको बताते हैं कि हमारे पास जो आपने बुक सेंड किए थे वो हमें रिसीव हो चुके हैं, अभी आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। और यहीं से हमारा जो कनेक्शन है वो कट हो जाता है बुक स्टोर और स्कूल का। उसके बाद जो बुक स्टोर का काम होता है वो तो हो जाता है, इसलिए यहाँ से हमारा जो कनेक्शन है वो कट हो जाता है। और फिर Session Layer के अंदर आने के बाद क्या होता है, Presentation Layer के अंदर आता है और यहाँ पर एडमिन को या फिर मान लो प्रिंसिपल या फिर मैनेजर को या फिर डायरेक्टर को देखना होता है कि इनको कैसे उसको ओपन करना है या फिर उन बुक्स को शेयर करना है। तो ये थी स्टोरी, आई होप कि आपको इससे समझ आ गई होगी। और अब हम इसे देखने वाले कि आखिर कैसे ये इस स्टोरी के हिसाब से ही वर्क करता है। तो यहाँ पर Application Layer के अंदर क्या था कि हमें इन्फॉर्मेशन मिली डिवाइस बी जो कि रिसीवर है उनसे। तो यहाँ पर हमने क्या किया, इसको Presentation Layer में सेंड किया। तो यहाँ पर Presentation Layer का काम क्या होता है कि इसको इनक्रिप्ट करना, डिक्रिप्ट करना या फिर इसको अपने हिसाब से कैसे सेंड करना है उसके हिसाब से इसको रेडी करना। और रेडी करने के बाद क्या होता है, Session Layer में यहाँ पर कंफर्मेशन होती है और यहाँ पर कंफर्मेशन होने के बाद Transport Layer में सेंड किया जाता है, जिसके अंदर क्या होता है कि यहाँ पर सारे डिटेल्स को पुट किया जाता है कि कौन सी जगह पर इसको सेंड करना है। और Network Layer के अंदर क्या होता है कि यहाँ पर सेगमेंटेशन होता है, यहाँ पर पैकेटेज को डिवाइड किया जाता है, जो भी डेटा हम शेयर करते हैं उसको डिवाइड किया जाता है। जैसे न्यूटन ने यहाँ पर बुक्स को अलग अलग पैकेट्स के अंदर डिवाइड करके सेंड किया था Data Link के अंदर, तो यहाँ पर भी वही काम होता है। Data Link Layer के अंदर क्या होता है कि यहाँ पर सारे पैकेट्स को अच्छे से प्रोटेक्ट किया जाता है या फिर मान लो कि कॉन्फिडेंशियलिटी दिया जाता है। और रोहित ने भी यहाँ पर कॉन्फिडेंशियलिटी दिया था Data Link Layer के अंदर बुक्स को, और उसके बाद उसने यहाँ पर Physical Layer के अंदर इसको सेंड कर दिया था। तो Physical Layer के अंदर सेंड करने के बाद क्या होता है कि यहाँ से डायरेक्ट आपको डिवाइस बी के अंदर ये सारी इन्फॉर्मेशन शेयर की जाती है डिवाइस बी के Physical Layer के ऊपर। तो जैसे मैंने आपको बताया कि अगर आप सेंडर हैं तो आपके लिए फर्स्ट नंबर का होता है Application Layer, और अगर आप रिसीवर हैं तो आपके लिए जो फर्स्ट में आता है वो है Physical Layer. तो यहाँ पर सेवंथ नंबर में आया Physical Layer. तो Physical Layer से हमारा जो इन्फॉर्मेशन था वो Physical Layer में ही गया, लेकिन यहाँ पर ये रिसीवर के लिए गया था, तो यहाँ पर ये Physical Layer फर्स्ट में आता है। तो आई होप अभी तक आपको ये समझ में आ गई होगी। और अभी मैं आपको इसको एक डेली लाइफ एग्जांपल से समझाता हूँ, जिससे कि अगर आपको कुछ समझ में नहीं आया तो वो भी क्लियर हो जाएगा। जैसे कि सिंपली आप मैसेज को सेंड करते हैं तो यहाँ पर क्या होता है, अगर आप अपने फ्रेंड को मैसेज सेंड करते हैं तो Application Layer के अंदर आप ईमेल यूज करते होंगे, फेसबुक यूज करते होंगे। तो यहाँ से आप जब मैसेज सेंड करेंगे तो Presentation Layer के अंदर क्या होगा कि ये उसको डिक्रिप्ट और इनक्रिप्ट करेगा, और डिक्रिप्ट और इनक्रिप्ट करने के बाद ये क्या करता है, Session Layer के अंदर जाता है, जहां पर कि आप ईमेल के अंदर डालते हैं कि आखिर किसको मैसेज सेंड करना है, या फिर मैसेंजर के अंदर आप देखते हैं कौन से पर्सन को आपको मैसेज सेंड करना है। तो वहां पर क्या होता है कि Session Layer के अंदर ये कंफर्म करता है कि हाँ इसी पर्सन के पास ही मैसेज सेंड करना है। और उसके बाद Transport Layer के अंदर क्या होता है कि जब Session Layer के अंदर कंफर्मेशन हो जाता है तो ये पर्सन को डिफाइन कर देता है कि हाँ इसी के पास ही मैसेज सेंड करना है। और Network Layer में उन सबको पैकेट्स के अंदर डिवाइड किया जाता है। जैसे आप हाय हेलो लिख करके मैसेज सेंड कर रहे हैं तो ये Network Layer के अंदर हाई को अलग पैकेट बना देगा, हेलो को अलग पैकेट बना देगा और उसको Data Link Layer के अंदर ले जाएगा, जहां पर इसको प्रोटेक्ट किया जाता है, कॉन्फिडेंशियल किया जाता है। जैसे आप लोग व्हाट्सएप के अंदर देख ही रहे होंगे कि वहां पर लिखा होता है एंड टू एंड इनक्रिप्टेड, तो उससे क्या होता है कि एक तरह का आपको कंफर्मेशन मिल जाता है कि आपका जो डेटा है वो सेफ है, सिर्फ आप जिसको सेंड कर रहे हैं वही उसको रीड कर सकता है। उसके बाद फिर जाता है Physical Layer में, जहां पर कि ये इन्फॉर्मेशन फिर से शेयर होता है Physical Layer के अंदर और वहां से फिर Data Link Layer के अंदर जाता है और फिर Network Layer के अंदर जाता है। Network Layer के अंदर क्या होता है कि इसको जो पैकेट्स होते हैं उनको एक जगह पर कंबाइन किया जाता है और Transport Layer के अंदर ले जाकर के उसको कंफर्म किया जाता है कि हाँ इसी के पास आना था, और Session Layer के अंदर जो मैसेज आपने सेंड किया उससे वो कंफर्म करता है कि हाँ सेंडर ने रिसीवर के पास भेज दिया है। तो उसके बाद क्या होता है कि ये Presentation Layer में जाता है, जहां पर आपका जो हाई हेलो मैसेज था वो शो होता है Application Layer के अंदर, या फिर मान लो दूसरे मोबाइल के मैसेंजर ऐप के अंदर इसको शो किया जाता है। अभी इन सब टॉपिक्स को तो हम समझ चुके, लेकिन क्या हो कि आपके एग्जाम्स के अंदर इन क्वेश्चंस को पूछ लिया जाए तो वहां पर आप इसको थ्योरेटिकली कैसे लिखेंगे, तो उसको भी हम यहाँ पर देखने वाले हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले हम देखते हैं Application Layer को। तो यहाँ पर इसका जो Definition है वो है an Application Layer is an abstraction layer that specifies the shared communication protocols and interface methods used by host in a communication network. तो यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि Application Layer जो होता है वो एक तरह का सॉफ्टवेयर सिस्टम होता है। और इसी तरह से मैं आपको फिर से डायग्राम दिखाता हूँ। ये जो ग्रीन कलर के हैं Application Layer, Presentation Layer, Session Layer, ये सारे सॉफ्टवेयर पर वर्क करते हैं। और उसके बाद ये जो Transport है ये इन दोनों में कनेक्शन क्रिएट करती है, और ये जो येलो कलर का है ये हार्डवेयर सिस्टम होता है। तो यहाँ पर Transport Layer इन दोनों के बीच में कनेक्शन प्रोवाइड करता है। तो अभी मैं आपको यहाँ पर जैसे बता रहा था इसका Definition, तो इसके एग्जाम्पल्स के अंदर क्या है वो भी देख लेते हैं। जैसे कि यहाँ पर hyper text transfer protocol H T T P use होता है, एफ टी पी यूज होता है, पी ओ पी यूज होता है, simple mail transfer protocol S M T P use होता है, D N S domain system use होता है। तो मैंने आपको पहले ही डेली लाइफ एग्जांपल्स के अंदर दिखा दिया है कि कैसे ये वर्क करता है, और इसके अंदर मैसेंजर, ईमेल ऐसे सारे सॉफ्टवेयर्स इंक्लूड होते हैं। तो अभी हम मूव करते हैं अपने नेक्स्ट लेयर पे, जो कि है Presentation Layer. तो यहाँ पर the presentation layer prepares data for the application layer. It defines how two devices should encode, encrypt and compress data so it is received correctly. On the other hand, the presentation layer takes any data transmitted by the application layer and prepares it for transmission over the session layer. तो मैंने आपको पहले ही इसको एक्सप्लेन किया है कि इसमें क्या होता है कि इंक्रिप्शन, इनकोड, डिक्रिप्शन इंक्लूड होती हैं। तो अभी मूव करते हैं अपने नेक्स्ट लेयर पे, जो कि है Session Layer. तो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं the session layer creates communication channels called sessions between devices. It is responsible for opening sessions, ensuring they remain open and functional while data is being transferred and closing them when communication ends. The session layer can also set checkpoints during a data transfer. If the session is interrupted, Devices can receive data transfer from the last check point. तो इसमें सिंपल सा मतलब क्या है कि ये दो डिवाइसेस के बीच में एक तरह का कनेक्शन इस्टेब्लिश करता है, जिससे कि हम कंफर्म कर सकते हैं कि हाँ जो सेंडर है उसके पास परफेक्ट जो रिसीवर है उसका ही डिटेल आया है। उसके बाद हम मूव करते हैं अपने नेक्स्ट लेयर पे, जो कि है Transport Layer. तो इसके अंदर क्या है, the transport layer takes data transfer in the session layer and breaks it into segments. On the transmitting end responsible for reassembling the segments, on the receiving end turning it back into data that can be used by the session layer. The transport layer carries out flow control, sending data at a rate that matches the connection speed of the receiving device and error control, checking if data was received incorrectly and if not requesting it again. तो इसमें क्या होता है कि डेटा को पैकेट या फिर मान लो सेगमेंट्स के हिसाब से डिवाइड किया जाता है। तो आई थिंक मैंने एग्जांपल के अंदर थोड़ा सा आपको मिस्टेक बताया था कि क्या, मुझे याद नहीं आ रहा है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो Transport Layer है उसी के अंदर ही सेगमेंटेशन होता है। मैंने शायद Network Layer के अंदर बता दिया था, बट नो वरीज, यहाँ पर आप करेक्शन इसको कर सकते हैं। Transport Layer के अंदर ही जो सेगमेंटेशन होती है, जैसे तमीम जो था एग्जाम्पल के अंदर उसने क्या किया था कि जो बुक्स हैं उनको सेगमेंट्स में डिवाइड किया था। इंग्लिश, हिंदी, सोशल साइंस, जो भी मैंने बुक्स के एग्जाम्पल दिए थे उन सबको एक तरह से कंबाइन करके अलग-अलग डिवाइड किया था सेगमेंट्स में और फिर उसको पैक करके Network Layer में सेंड किया था। तो अभी हम मूव करने वाले हैं Network Layer के अंदर। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं the network layer has two main functions. One is breaking of segments into network packets and reassembling the packets on the receiving end. The other is routing packets by discovering the best path across the physical network. The network layer uses network addresses, typically internet protocol addresses, to route packets to a destination node. तो इसका जो है वो दो काम होते हैं, एक होता है इसको सेगमेंट्स में डिवाइड करता है पैकेट्स को, और दूसरा क्या होता है कि बेस्ट पैथ को सर्च करना, जिससे कि हमारा जो डेटा है वो फास्ट और इफेक्टिव वे में शेयर हो सके। जहाँ पर हमने देखा था कि न्यूटन ने क्या किया था, बुक्स के अंदर टू और फ्रॉम को ऐड करके जो सेंडर है उसका एड्रेस और डिटेल और जो रिसीवर है उसका एड्रेस और डिटेल को ऐड किया था। तो आप इसको अपने हिसाब से भी डिफाइन कर सकते हैं या फिर इसी Definition को आप यूज करके अपने एग्जाम्स के अंदर लिख भी सकते हैं। तो अभी हम देखते हैं Data Link Layer के बारे में, जो कि है लेयर 2। तो यहाँ पर क्या होता है कि the data link layer establishes and terminates a connection between two physically connected nodes on a network. It breaks up packets into frames and sends them from source to destination. This layer is composed of two parts: logical link control, which identifies network protocols, performs error checking and synchronizes frames, and media access control MAC, which uses MAC addresses to connect devices and defines permissions to transmit and receive data. तो इसके अंदर क्या है, सिंपल सा बात है, इसके अंदर कॉन्फिडेंशियलिटी को मैनेज किया जाता है, इसके अंदर आपके डेटा को प्रोटेक्ट करके बहुत ही कॉन्फिडेंशियल वे में शेयर किया जाता है। तो इसको भी आप अपने हिसाब से ही डिफाइन कर सकते हैं या फिर आप इसी Definition को यूज कर सकते हैं। और अब हम देख लेते हैं अपने फर्स्ट लेयर को, जो कि है Physical Layer. तो इसके अंदर the physical layer is responsible for the physical cable और wireless connection between the network nodes. It defines the connector, the electrical cable और wireless technology connecting to the devices and is responsible for transmission of the raw data which is simply a series of zeros and ones while taking care of bit rate control. तो इसमें क्या होता है कि आपके डेटा को शेयर किया जाता है, वो भी बिट के अंदर। तो यहाँ पर आपका जो डेटा है वो वायरलेस और Physical केबल्स के ऊपर डिपेंडेंट रहता है। जैसे कि मैंने स्टोरी में भी आपको बताया और फिर मैंने आपको एग्जाम्पल के अंदर भी बताया कि कैसे Physical लेयर एक जगह से दूसरी जगह पर शेयर होती है, कि कैसे Physical लेयर वर्क करती है और एक जगह से दूसरी जगह पर इंफॉर्मेशन को शेयर करती है। और इसके अंदर आप एग्जाम्पल के तौर पे हब्स को ले सकते हैं या फिर केबल वायरलेस network को ले सकते हैं। सो आई होप कि आपको Physical लेयर भी समझ में आ गया होगा। तो अब हम देखने वाले हैं कि आखिर हमने इस Session के अंदर क्या-क्या सीखा। तो एक शॉर्ट रिवाइंड करते हैं और देखते हैं कि आखिर हमने क्या-क्या चीज़ें सीखी हैं। तो सबसे पहले हमने OSI model को देखा कि आखिर ये कब बना था या फिर कब ये इसको पब्लिश किया गया। उसके बाद हमने इसके Definition को देखा और फिर हमने इसके layers के बारे में जाना, जहाँ पर हमने देखा Application layer, presentation layer, session layer, transport layer, network layer, data link layer, physical layer. आपको क्या करना है, इन सब के नोट्स बनाना है और इस डायग्राम को भी आप बना सकते हैं। यहाँ पर मैंने seven six five four three two one use किया है। आप क्या कर सकते हैं कि जैसे ये सेंडर है तो यहाँ पर आप one two three four five six seven use कर सकते हैं और यहाँ पर ये जैसा है वैसा ही यूज कर सकते हैं क्योंकि ये रिसीवर है डिवाइस। और उसके बाद हमने Application Layer के बारे में जाना, Presentation Layer के बारे में जाना, Session Layer के बारे में जाना, Transport Layer के बारे में जाना, Network Layer के बारे में जाना, Data Link Layer के बारे में जाना और फिर Physical लेयर के बारे में जाना। तो गाइज ये था हमारा आज का Session जिसके अंदर हमने OSI model को समझा और अब मिलते हैं अगले Session में जहां पर हम TCP/IP model के बारे में जानने वाले हैं। Till then stay safe, stay secure, thank you and happy learning.